पवन सिंह इंडिया आए नहीं कि विवादों का दौर शुरू हो चुका है। जी हाँ, अब पवन सिंह जितना विवादों से दूर रहना भी चाहते हैं भाई वो रह नहीं सकते, क्योंकि वो भोजपुरी का एक बड़ा नाम है और बड़े नाम से कौन नहीं जुड़ना चाहता। वो कहते हैं ना, जो है नाम वाला वही तो बदनाम है। पवन सिंह के लिए ये कहावत सबसे परफेक्ट बैठती है। वैसे स्टार्ट करते हैं वीडियो और आपको बताते हैं किस तरह के विवादों में आगे चलकर पवन सिंह का नाम घसीटा जाना है। तो विवाद नंबर वन कि बच्चन पांडे का ट्रेलर रिलीज हुआ और क्रेडिट नहीं दिया गया पवन सिंह को। अब भाई अगर आपने इस फिल्म का ट्रेलर देखा है तो पहले ये बताइए कि कौन से म्यूजिक डायरेक्टर और कौन से सिंगर को क्रेडिट दिया गया? किसी को नहीं। तो खैर पवन सिंह को कैसे दिया जाता, लेकिन उसके पहले ये तो जान लीजिए कि क्या पवन सिंह का सचमुच गाना है इस फिल्म में, क्या पवन सिंह अक्षय कुमार के लिए गाएंगे? तो स्टार्ट हम यहीं से करते हैं वीडियो को और आपको बताते हैं कि इस तरह की खबरें एक यूट्यूब चैनल द्वारा प्रसारित की गई और दिखाई गई कि बच्चन पांडे में पवन सिंह का एक गाना आने वाला है। ये एक सरासर फेक खबर थी, क्योंकि बच्चन पांडे में गाना आने वाला है नहीं आने वाला है, पवन सिंह के टीम की तरफ से कोई ऑफिशियल अनाउंसमेंट नहीं की गई, ना ही पवन सिंह की तरफ से की गई। हाँ, लेकिन ऐसा ज़रूर कहा जा रहा है कि पवन सिंह के कई बॉलीवुड प्रोजेक्ट आने वाले हैं। इसका खुलासा तो खुद पवन सिंह के मैनेजर अमित सिंह ने भी किया है कई मर्तबा कई इंटरव्यूज़ में। पवन सिंह का जब तक कोई ऑफिशियल काम नहीं हो जाता तब तक उसकी अनाउंसमेंट नहीं की जाती, या यूं कह लें उसे लेकर कोई हवा नहीं बनाया जाता मार्केट में। अब ऐसे में पवन सिंह को लेकर ये खबर कहाँ से आई? जैसे हमने आपको कहा कि पवन सिंह के ही एक फैन ने इस तरह की खबर उड़ा दी। उसका कारण ये था कि इस फिल्म में पवन सिंह का नाम जोड़ा जाना इस तरह हो गया कि इस फिल्म में जो कैरेक्टर अक्षय कुमार निभा रहे हैं वो बिहार की पृष्ठभूमि से ताल्लुक़ रखता है और इस फिल्म में आपको अक्षय कुमार बिहारी अंदाज में डायलॉग बोलते भी नजर आएंगे। जैसा कि अगर आपने ट्रेलर देखा होगा तो आप ये गौर फरमाएं। अब ऐसे में ही पवन सिंह के एक फैन ने इस तरह की खबर फैला दी और लोगों ने इस खबर पर आंख बंद करके यकीन कर लिया। लोगों को लगा कि सचमुच पवन सिंह बच्चन पांडे फिल्म में गाना गाते नजर आएंगे। अब यहाँ पर पवन सिंह की तरफ से कभी भी कोई ऑफिशियल अनाउंसमेंट नहीं की गई। हाँ, ये हो सकता है, आप ये कह सकते हैं कि प्रमोशन के दौरान भोजपुरी स्टार्स का सहारा लिया जाए, जिनमें से ये पवन सिंह भी हो सकते हैं, खेसारी भी हो सकते हैं, निरहुआ भी हो सकते हैं, हमारे भोजपुरी इंडस्ट्री की कई सुपरहिट हीरोइनें भी हो सकती हैं, क्योंकि बिहार की पृष्ठभूमि पर फिल्म जो बनी है। अब दूसरी खबर, दूसरी खबर ये है कि पवन सिंह को लेकर ये खबर बड़ी तेजी से गर्म हो रही है कि पुष्पा फिल्म, जो कि अल्लू अर्जुन की सबसे सुपरहिट फिल्म है, उसका रीमेक भोजपुरी में पवन सिंह बनाएंगे। जी हाँ, अब ऐसा तो कोई ऑफिशियल अनाउंसमेंट किसी की तरफ से नहीं किया गया। अगर आपको इस तरह की खबरों को लेकर कभी कोई असमंजस हो तो आप पवन सिंह के ऑफिशियल इंस्टाग्राम और पवन सिंह के ऑफिशियल Facebook पर आप इससे जुड़े रह सकते हैं, जिससे आपको पता चल सकता है कि पवन सिंह के आने वाले प्रोजेक्ट्स कौन से हैं, क्योंकि वो जब तक पुख्ता नहीं हो जाते कि यहाँ पर पवन सिंह के प्रोजेक्ट्स आने वाले हैं, तब तक उसे सोशल मीडिया पर बताया नहीं जाता। खैर, आपसे हम यही कहेंगे कि फ़िलहाल ऐसी खबरों से बचे और अगर पवन सिंह का कोई भी बॉलीवुड प्रोजेक्ट आएगा तो वो ज़रूर आपके समक्ष होगा। भोजपुरी जगत की हॉट और मसालेदार gossip के लिए हमें सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलिए।